यह good news है जिन्हों ने भी UGC NET का paper दिया था क्योंकि UGC NET ने अपने result आउट कर दिया है तो आप अपना UGC NET का result चेक कर सकते हो तो आज के lecture में हम discuss करेंगे कि कैसे आप step by step UGC NET result को check कर सकते हो और कैसे आप उसे download कर सकते हो तो सबसे पहला आपको क्या करना है Google Chrome पे जाके आपको search करना है UGC NET result 2020 इसके बाद आपको UGC NET के official website पे click करना है जो की UGC NET national testing agency है अब इसके बाद आपको नीचे scroll down करना है जैसे आप नीचे scroll करोगे तो आपको यह जो first दिख रहा है that is UGC NET June 2020 NTA score आपको इस पे click करना है जैसे आप इस पे click करोगे आपके सामने कुछ इस तरीके से page open हो जाएगा आपको यहाँ पे application number डालना है जो भी आपका date of birth होगा वो डालना है और आपको security pin क्लिक करने है अब application number पे आप अपना application number डाल सकते है अब अगे लुद से इस तरीके सामने करने हो जाइ़ एके सामने करना है पहने करना है जो जो मेंग प्पचावा पापको यह जो पाइ़ आपकों तरीका यह जो मुदस कोईब झामने ऑलना है झाल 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 सब्मिट पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपके सामने रिजल्ट आजाएगा और यहाँ पे आपको रिजल्ट में है अगर आपका यह सब्जेक्ट पे डिपेंड करता है कुछ सब्जेक्ट के मार्क्स गिवन है और कुछ सब्जेक्ट के पर्सेंटाइल गिवन है जैसे अगर आ यक्शेशिप के लिए हो तो आपका परसेंटाइल डिपेंड करेगा आपके सब्जेक्ट वाइस पर जैसे यहाँ पहर यानि कि स्कस्टाइण के 6% होंगे उनका व्लिजीनफाइड यहाँ पहर यहाँ पिर हेंट 1 का परसेंटा रिजैने 94.30 और पेपर 2 का परसेंटाइल है 92.77 और टोटल परसेंटाइल है 94.35 और यह qualified है तो इस तरीके से आप अपने रिजल्ट को चेक कर सकते हैं और अब आपको अगर रिजल्ट डाउनलोड जैसे ही आप पिंट पर क्लिक करोगे उसके बाद आप यहां से PDF उसके बाद आप चाह करते हैं और उसे कैसे डाउनलोड कर सकते हूँ उमीद करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आओका अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज ऐसे ही और वीडियो के लिए अपने दोस्ते के साथ शेयर करें और अगर चैनल में आप नहीं थे तो प्लीज चैनल को सब्सक्र झाल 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 झाल